प्रमुख भारतीय संगठन का डिस्कशन करेंगे। सारे भारतीय संगठन का स्थापना कब हुआ, उनका मुख्यालय कहाँ है, उनके संस्थापक कौन हैं, उनके वर्तमान में अध्यक्ष कौन हैं, उनके वर्तमान में सीईओ कौन है और उन संगठन से संबंधित अन्य तथ्य का भी डिस्कशन करते चलेंगे। तो आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजिएगा, एक कमेंट कर दीजिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। साथ ही अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल के आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ताकि हमारे वाले आने वाले नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप लोग उन सारे वीडियो को देख पाए। तो चलिए इसी के साथ आज की इस वीडियो की हम शुरुआत कर लेते हैं। तो देखिए आज की इस वीडियो का प्रथम संगठन है ISRO, I S R O. ISRO का फुल फॉर्म होता है इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, जिसका हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। ISRO की संस्थापना 15 अगस्त उन्नीस सौ उनहत्तर ईस्वी को हुआ। ISRO के संस्थापक हैं डॉक्टर विक्रम साराभाई। और ये देखिए डॉक्टर विक्रम साराभाई जी हैं जिन्होंने ISRO का गठन किया। ISRO के हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय हैं बंगलुरु कर्नाटक में। ISRO के वर्तमान में अध्यक्ष हैं डॉक्टर एस सोमनाथ। और ये देखिए डॉक्टर एस सोमनाथ जी हैं जो वर्तमान में ISRO के अध्यक्ष हैं। डॉक्टर एस सोमनाथ से पहले ISRO के अध्यक्ष के सिवान थे। के सिवान के बाद वर्तमान में ISRO के अध्यक्ष डॉक्टर एस सोमनाथ हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है DRDO, जिसका फुल मीनिंग होता है defence research and development organisation. Hindi में मीनिंग होता है रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन। DRDO की स्थापना उन्नीस सौ अंठावन ईस्वी में हुआ। DRDO की मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में DRDO के अध्यक्ष डॉक्टर जी सतीश रेड्डी हैं। और ये देखिए डॉक्टर जी सतीश रेड्डी जी हैं जो वर्तमान में DRDO के अध्यक्ष हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है Barc, जिसका फुल मीनिंग होता है Bhabha atomic research centre. Hindi में मीनिंग होता है भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र, जिसकी शुरुआत हुआ था इस Barc का कब, एटॉमिक एनर्जी स्टेबलाइजमेंट ट्रॉम्बे के नाम से इसका गठन हुआ था उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में। Barc का शुरुआत में गठन हुआ था एटॉमिक एनर्जी स्टेबलाइजमेंट ट्रॉम्बे अर्थात ए ई ई टी के नाम से।
जिसकी स्थापना किए थे होमी जहांगीर भाभा जी। और ये देखिए होमी जहांगीर भाभा जी भाभा जी हैं जिन्होंने Barc का स्थापना किए। इसी ए ई ई टी का पुनः रिनेम्ड किया गया, अर्थात Barc नाम रखा गया था उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में, अर्थात Barc का स्थापना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुआ। Barc का मुख्यालय है ट्रॉम्बे मुंबई में। Barc के वर्तमान में सीईओ हैं अजीत कुमार मोहंती। और ये देखिए अजीत कुमार मोहंती जी हैं जो वर्तमान में Barc के सीईओ हैं। तो आप लोग इस बात को ध्यान में रखिएगा, Barc का गठन शुरुआत में ए ई ई टी के नाम से हुआ था उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में, उसी का नाम बदलकर अर्थात रिनेम्ड किया गया था उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में। और उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में इसका नाम रखा गया था Bhabha atomic research centre. इससे पहले इसका नाम था एटॉमिक एनर्जी स्टेबलाइजमेंट ट्रॉम्बे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है I S P A, जिसका फुल मीनिंग होता है, फुल फॉर्म होता है Indian space association. Hindi में मीनिंग होता है भारतीय अंतरिक्ष संगठ संघ। इसका गठन हुआ था हाल ही में ग्यारह अक्टूबर 2021 ईस्वी को। इसका मुख्यालय बंगलुरु में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष जयंत पाटिल जी। और ये देखिए जयंत पाटिल हैं जो वर्तमान में I S P A के अध्यक्ष हैं। और वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष संघ के महासचिव हैं अनिल कुमार भट्ट। और ये देखिए अनिल कुमार भट्ट हैं जो वर्तमान में भारतीय अंतरिक्ष संघ के महासचिव हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है एस सी आई, जिसे Supreme court of india कहा जाता है, अर्थात Supreme court of india का शॉर्ट फॉर्म है एस सी आई। हिंदी में भारतीय सर्वोच्च न्यायालय। भारतीय सर्वोच्च न्यायालय की शुरुआत हुआ था फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के नाम से, कब? उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में। तो आप लोग इस बात को ध्यान में रखिएगा, भारतीय सर्वोच्च न्यायालय का शुरुआत हुआ था फेडरल कोर्ट ऑफ इंडिया के नाम से उन्नीस सौ सैंतीस ईस्वी में, जबकि इसका नामकरण किया गया था, रीनेम्ड किया गया था सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के नाम से 1950 ईस्वी में। इसी को हम लोग स्थापना दिवस मानते हैं 1950 को। और हमारा सुप्रीम कोर्ट जो है कहाँ है? न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में मुख्य न्यायाधीश हैं ए वी रमन, जो अड़तालीसवें नंबर के हैं। और ये देखिए ए वी रमन जी हैं जो वर्तमान में हमारे चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया हैं। प्रथम चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया कौन है? तो एच जे कॉर्निया। और ये देखिए एच जे कॉर्निया है जो भारत के प्रथम चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
और ये देखिए अगला संगठन है नाबार्ड, जिसका फुल फॉर्म होता है National Bank for Agriculture and Rural Development, जिसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय कृषि और ग्रामीण विकास बैंक। इस नाबार्ड का गठन हुआ था अर्थात स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बिरासी ईस्वी में। नाबार्ड का हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। नाबार्ड के वर्तमान में अध्यक्ष डॉक्टर जी आर चिंताला हैं। और ये देखिए डॉक्टर जी आर चिंताला हैं जो वर्तमान में नाबार्ड के अध्यक्ष हैं अर्थात चेयरमैन हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है सेबी। सेबी का फुल फॉर्म होता है Secretary and Exchange Board of India. Hindi में कहा जाता है भारतीय प्रतिभूति और विनिमय बोर्ड। इस सेबी का संगठन हुआ था अर्थात स्थापना हुआ था उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में। सेबी का हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय मुंबई में स्थित है। सेबी के वर्तमान में चेयरमैन अजय त्यागी हैं। और ये देखिए अजय त्यागी हैं जो वर्तमान में सेबी के अध्यक्ष हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है सिडबी, जिसे Small Industries Development Bank of India कहा जाता है। हिंदी में भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक कहा जाता है। इस सिडबी की स्थापना उन्नीस सौ नब्बे ईस्वी में हुआ। सिडबी का हेडक्वार्टर लखनऊ में स्थित है। सिडबी के वर्तमान में अध्यक्ष एस रमन हैं। और ये देखिए एस रमन हैं जो वर्तमान में सिडबी के चेयरमैन हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। और अगला संगठन है सी बी एफ सी, जिसे Central Board of Film Certification कहा जाता है। हिंदी में केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड कहा जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ। इसकी हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष प्रसून जोशी हैं। और ये देखिए प्रसून जोशी हैं जो वर्तमान में केंद्रीय फिल्म प्रमाणन बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। और अगला संगठन है Barc. इस Barc का मीनिंग होता है broadcast audience research council. Hindi में ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल ही कहा जाता है। इस Barc की स्थापना हुआ है 2010 ईस्वी में। Barc के हेडक्वार्टर हैं मुंबई में। Barc के वर्तमान में अध्यक्ष हैं पुनीत गोयनका। और ये देखिए पुनीत गोयनका हैं जो वर्तमान में Barc के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में Barc के सीईओ हैं नकुल चोपड़ा। और ये देखिए नकुल चोपड़ा हैं जो वर्तमान में Barc के सीईओ हैं। तो आप लोग इसे ध्यान में रखिएगा, ये मोस्ट इम्पोर्टेंट संगठन है क्योंकि ये संगठन ऐसा है जिसे पिछले वर्ष क्वेश्चन पूछा गया था इसी संगठन से। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
अगला संगठन है एन एच बी, जिसे नेशनल हाउसिंग बैंक कहा जाता है। अर्थात एन एच बी का फुल फॉर्म होता है नेशनल हाउसिंग बैंक। हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय आवास बैंक। इस राष्ट्रीय आवास बैंक का स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय आवास बैंक का मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में राष्ट्रीय आवास बैंक के अध्यक्ष सरदा कुमार होटा है। और ये देखिए सरदा कुमार होटा है जो वर्तमान में एन एच बी अर्थात राष्ट्रीय आवास बैंक के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है ट्राई, जिसका फुल मीनिंग होता है telecom regulatory authority of India. Hindi में मीनिंग होता है भारतीय दूरसंचार विनिमय प्राधिकरण। इस ट्राई का स्थापना उन्नीस सौ संतानवे ईस्वी में हुआ। ट्राई का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। ट्राई के वर्तमान में अध्यक्ष डॉक्टर पी डी बघेला है। और ये देखिए डॉक्टर पी डी बघेला हैं जो वर्तमान में ट्राई के चेयरमैन हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। अगला संगठन है F S S A I. इसका फुल मीनिंग होता है food safety and standards authority of India. Hindi में मीनिंग होता है भारतीय खाद्य संरक्षा एवं मानक प्राधिकरण। इस एफ एस एस ए आई का स्थापना 2011 ईस्वी में हुआ। इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष रीता टियोटिया है। और ये देखिए रीता टियोटिया हैं जो वर्तमान में एफ एस एस ए आई के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में एफ एस एस ए आई के सी ई ओ हैं श्री अरुण सिंघल। और ये देखिए श्री अरुण सिंघल हैं जो वर्तमान में सी ई ओ हैं। तो आप लोग हमारे वीडियो को साथ ही साथ लाइक करते चलिएगा, कमेंट करते चलिएगा, इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। अगला संगठन है आरबीआई, मोस्ट इम्पोर्टेंट संगठन है जिससे अक्सर क्वेश्चंस पूछे ही जाते हैं। इस आरबीआई का फुल फॉर्म होता है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय रिजर्व बैंक। आरबीआई की स्थापना 1935 ईस्वी में हुआ। आरबीआई के वर्तमान में गवर्नर शक्तिकांत दास जी हैं। और ये देखिए शक्तिकांत दास हैं जो वर्तमान में आरबीआई के गवर्नर हैं। आरबीआई की स्थापना तो 1935 ईस्वी में हुआ, जबकि आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ। आरबीआई के हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
अगला संगठन है I B A. I B A का फुल फॉर्म होता है इंडियन बैंक एसोसिएशन, हिंदी में भारतीय बैंक संघ कहा जाता है। इस भारतीय बैंक संघ का स्थापना 1946 ईस्वी में हुआ। भारतीय बैंक संघ का मुख्यालय मुंबई में स्थित है। वर्तमान में भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष ए के गोयल हैं। और ये देखिए ए के गोयल हैं जो वर्तमान में भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष हैं। साथ ही साथ ए के गोयल यूको बैंक के भी अध्यक्ष वर्तमान में, और ये भारतीय बैंक संघ के अध्यक्ष बनाए गए हैं ए के गोयल। तो आप लोग इन सारी चीज़ों को ध्यान में रखिएगा। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एस बी आई, जिसे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया कहा जाता है, भारतीय स्टेट बैंक कहा जाता है। इस एस बी आई की स्थापना 1955 ईस्वी में हुआ। एस बी आई के मुख्यालय मुंबई में स्थित है और वर्तमान में एस बी आई के अध्यक्ष दिनेश कुमार खारा हैं। और ये देखिए दिनेश कुमार खारा हैं जो वर्तमान में एस बी आई के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है I R D A I, IRDA, जिसे insurance regulatory and development authority of India कहा जाता है। हिंदी में इसका मीनिंग है बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण। इसकी स्थापना उन्नीस सौ निन्यानवे में हुआ। इसके हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय हैदराबाद तेलंगाना में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष सुभाष चंद्र खुटिया हैं। और ये देखिए सुभाष चंद्र खुटिया हैं जो वर्तमान में I R D A I के अध्यक्ष हैं। तो आप लोग इसे ध्यान में रखिएगा। I R D A I का फुल फॉर्म होता है insurance regulatory and development authority of India. Hindi में इसका मीनिंग होता है बीमा विनियामक और विकास प्राधिकरण। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एल आई सी, जिसे लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन कहा जाता है। हिंदी में भारतीय जीवन बीमा निगम कहा जाता है। एल आई सी की स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुआ। एल आई सी के मुख्यालय मुंबई में स्थित है और एल आई सी के वर्तमान में अध्यक्ष एम आर कुमार हैं। और ये देखिए एम आर कुमार हैं जो वर्तमान में एल आई सी के अध्यक्ष हैं। तो इसे आप लोग ध्यान में रखिएगा। साथ ही साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर करते चलिएगा ताकि उनको भी इस वीडियो का लाभ मिल सके। तो चलिए अब हम अगले संगठन की ओर चलते हैं। अगला संगठन है सी बी डी टी, जिसे central board of direct tax कहा जाता है। हिंदी में इसका मीनिंग होता है केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड।
सीबीडीटी की स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ। सीबीडीटी के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित हैं। सीबीडीटी के वर्तमान में अध्यक्ष जे बी महापात्रा हैं और ये देखिए जे बी महापात्रा हैं जो वर्तमान में सीबीडीटी के अध्यक्ष हैं। सीबीडीटी के फुल फॉर्म होता है central board of direct tax. चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला संगठन है सीबीआईसी, जिसे central board of indirect taxes and customs कहा जाता है। इसका हिंदी में मीनिंग होता है केंद्रीय अप्रत्यक्ष कर और सीमा शुल्क बोर्ड। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष विवेक जौहरी हैं। और ये देखिए विवेक जौहरी हैं जो वर्तमान में सीबीआईसी के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एसोचैम, जिसे associate chamber of commerce and industry of India कहा जाता है। इसका हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग मंडल। इसकी स्थापना 1920 ईस्वी में हुआ। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष विनीत अग्रवाल हैं। और ये देखिए विनीत अग्रवाल हैं जो वर्तमान में एसोचैम के अध्यक्ष हैं। एसोचैम के संस्थापक डॉक्टर निरंजन हीरानंदनी हैं। और ये देखिए डॉक्टर निरंजन हीरानंदनी हैं जो एसोचैम के स्थापना किए थे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। अगला संगठन है नैसकॉम। नैसकॉम का फुल मीनिंग होता है national association of software and service companies, जिसका हिंदी में मीनिंग होता है national association of software and services companies. इस नैसोकैम की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठासी ईस्वी में हुआ। नैसोकैम के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। नैसोकैम के वर्तमान में अध्यक्ष रेखा एम मेनन हैं। और ये देखिए रेखा एम मेनन हैं जो वर्तमान में नैसोकॉम के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन ईसीआई, जिसे इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया कहा जाता है, भारतीय निर्वाचन आयोग। भारतीय निर्वाचन आयोग का गठन हुआ था 1950 ईस्वी में। भारतीय निर्वाचन आयोग के मुख्यालय कहाँ है? न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में वर्तमान में चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है, अर्थात मुख्य चुनाव आयुक्त कौन है वर्तमान में? तो सुशील चंद्रा है। और ये देखिए सुशील चंद्रा हैं जो वर्तमान में ईसीआई हैं, अर्थात इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया हैं। अच्छा बताइए, भारत के प्रथम इलेक्शन कमिश्नर ऑफ इंडिया कौन है? तो वो हैं सुकुमार सेन। और ये देखिए सुकुमार सेन हैं जो प्रथम भारत के निर्वाचन मुख्य निर्वाचन आयुक्त हैं। और वर्तमान में मुख्य निर्वाचन आयुक्त कौन है? तो वो हैं सुशील चंद्रा। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगला संगठन है यूपीएससी। यूपीएससी का फुल फॉर्म होता है union public service commission. Hindi में इसका मीनिंग होता है संघ लोक सेवा आयोग। यूपीएससी की स्थापना 1926 ईस्वी में हुआ। यूपीएससी के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में यूपीएससी के अध्यक्ष हैं प्रदीप कुमार जोशी। और ये देखिए प्रदीप कुमार जोशी हैं जो वर्तमान में यूपीएससी के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर और यह है अगला संगठन एनसीडब्ल्यू। एनसीडब्ल्यू का फुल फॉर्म होता है नेशनल कमीशन फॉर वुमेन। इसका हिंदी में मतलब होता है राष्ट्रीय महिला आयोग। इस राष्ट्रीय महिला आयोग का स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय महिला आयोग के हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष रेखा शर्मा हैं। और ये देखिए रेखा शर्मा हैं जो वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर और अगला संगठन है एनएचआरसी। इस एनएचआरसी का फुल फॉर्म होता है national human right commission. Hindi में मीनिंग होता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग। इस राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय महिला आयोग के हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष अरुण कुमार मिश्रा हैं। और ये देखिए अरुण कुमार मिश्रा हैं जो वर्तमान में राष्ट्रीय महिला आयोग के अध्यक्ष हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और ये देखिए अगला संगठन है सीबीआई। सीबीआई का फुल फॉर्म होता है central bureau of investigation. Hindi में मतलब होता है केंद्रीय जांच ब्यूरो। सीबीआई की स्थापना उन्नीस ईस्वी में हुआ। सीबीआई के मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और सीबीआई के वर्तमान में अध्यक्ष कहिए या निर्देशक कहिए या डायरेक्टर कहिए, वो हैं सुबोध कुमार जायसवाल। और यह हैं सुबोध कुमार जायसवाल जो वर्तमान में सीबीआई के निर्देशक हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और अगला संगठन है एनएससी। एनएससी का फुल फॉर्म होता है नेशनल सेफ्टी काउंसिल, राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद की मुख्यालय है नवी मुंबई में। वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष हैं एस एन सुब्रमण्यम और ये हैं एस एन सुब्रमण्यम जो वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन। अगला संगठन है एनसीएसटी। इस एनसीएसटी का फुल फॉर्म होता है national commission for scheduled tribes. Hindi में इसका मतलब होता है राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग। इस राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग की स्थापना 2004 ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के मुख्यालय न्यू दिल्ली में है और वर्तमान में अध्यक्ष हैं श्री हर्ष चौहान। और ये हैं श्री हर्ष चौहान जो वर्तमान में राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एनसीएससी। एनसीएससी का फुल फॉर्म होता है national commission for scheduled caste. Hindi में इसका मीनिंग होता है राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग। इस राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग की स्थापना 2004 ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के मुख्यालय हैं न्यू दिल्ली में स्थित और वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं श्री विजय सैंपला। और ये हैं श्री विजय सैंपला जो वर्तमान में राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग के अध्यक्ष हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन एनसीएम, जिसे नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटी कहा जाता है, जिसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित हैं। वर्तमान में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं इकबाल सिंह लालपुरा और ये हैं इकबाल सिंह लालपुरा जो वर्तमान में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष आतिफ रशीद हैं और ये हैं आतिफ रशीद जो वर्तमान में राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के उपाध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये रहा अगला संगठन एनसीबीसी, जिसका फुल फॉर्म होता है national commission for backward classes. Hindi में मीनिंग होता है राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग। इस राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की स्थापना उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में हुआ। राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की मुख्यालय अर्थात हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं डॉक्टर भगवान लाल साहनी। और ये हैं डॉक्टर भगवान लाल साहनी जो वर्तमान में राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग के अध्यक्ष हैं। चलिए आगे चलते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन रेलवे बोर्ड। इस रेलवे बोर्ड की स्थापना हुआ है 1905 ईस्वी में। रेलवे बोर्ड के हेडक्वार्टर हैं न्यू दिल्ली में। रेलवे बोर्ड के वर्तमान में अध्यक्ष और सीईओ हैं वी के त्रिपाठी, जिसे विनय कुमार त्रिपाठी कहा जाता है। वर्तमान में रेल मंत्री हैं अश्विनी वैष्णव। और ये देखिए डॉक्टर वी के त्रिपाठी हैं जो वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष और सीईओ हैं। और ये देखिए अश्विनी वैष्णव है वैष्णव है जो वर्तमान में रेल मंत्री हैं। वर्तमान में रेलवे जोन कितने हैं? तो वर्तमान में रेलवे जोन की संख्या अट्ठारह है। तो इन सारी चीज़ों को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि वर्तमान में रेलवे बोर्ड के अध्यक्ष कौन हैं? तो वी के त्रिपाठी हैं। वर्तमान में रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव हैं। और रेलवे जोनों की संख्या टोटल अट्ठारह है। और रेलवे बोर्ड की स्थापना उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में हुआ। रेलवे बोर्ड के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन N C R B. N C R B का फुल फॉर्म होता है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो। इसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय अपराध record bureau. National crime record bureau की स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में इनके निदेशक हैं विवेक गोगिया। और ये देखिए विवेक गोगिया हैं जो वर्तमान में नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के निर्देशक हैं। और ये जो है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो ये गृह मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं। इसीलिए वर्तमान में गृह मंत्री कौन है? तो वर्तमान में गृह मंत्री श्री अमित शाह जी हैं। ये देखिए श्री अमित शाह हैं जो वर्तमान में भारत के होम मिनिस्टर हैं अर्थात गृह मंत्री हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन। अगला संगठन है F I D C. F I D C का फुल फॉर्म होता है finance industry development council.
इसका हिंदी में मीनिंग होता है वित्त उद्योग विकास परिषद। इसकी स्थापना 2004 ईस्वी में हुआ। इसके मुख्यालय मुंबई में स्थित है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष कमलेश गांधी हैं। और ये देखिए कमलेश गांधी हैं जो वर्तमान में एफ I D C के अध्यक्ष हैं और ये एफ I D C वित्त मंत्रालय के अंतर्गत आते हैं। अतः वर्तमान में वित्त मंत्री कौन है? तो वर्तमान में वित्त मंत्री श्रीमती श्रीमती निर्मला सीतारमन हैं। और ये देखिए निर्मला सीतारमन हैं जो वर्तमान में वित्त मंत्री हैं, इनके पास वित्त मंत्रालय है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन। अगला संगठन है एन एच ए आई। इसका फुल फॉर्म होता है National Highway Authority of India. Hindi में इसका मीनिंग होता है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में हुआ। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं अलका उपाध्याय। और ये देखिए अलका उपाध्याय हैं जो वर्तमान में राष्ट्र भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष हैं। और ये सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्रालय के अधीन आते हैं। अतः वर्तमान में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है? तो वर्तमान में मंत्री हैं नितिन गडकरी। और ये देखिए नितिन गडकरी जी हैं जो वर्तमान में सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। और अगला संगठन है नालको, जिसे नेशनल एल्युमिनियम कंपनी कहा जाता है। नेशनल एल्युमिनियम कंपनी, इस नालको की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में हुआ। नालको के मुख्यालय अर्थात हेडक्वार्टर भुवनेश्वर उड़ीसा में स्थित हैं और वर्तमान में नालको के अध्यक्ष हैं सिद्धार्थ पात्रा। और ये देखिए सिद्धार्थ पात्रा हैं जो वर्तमान में नालको के अध्यक्ष हैं। तो इसको आप लोग ध्यान में रखिएगा, ये काफ़ी महत्वपूर्ण संगठन है। नालको, नालको का फुल फॉर्म होता है नेशनल एल्युमिनियम कंपनी। इस नालको की स्थापना उन्नीस सौ इक्यासी ईस्वी में हुआ और नालको के हेडक्वार्टर भुवनेश्वर में स्थित है। क्योंकि अधिकतर संगठन का मुख्यालय मुंबई या फिर दिल्ली में स्थित होते हैं, लेकिन इसका मुख्यालय जो है भुवनेश्वर में स्थित है। अतः यह संगठन आप लोगों के एग्जाम के दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। तो आप लोग इसे ध्यान में रखिएगा कि नालको के हेडक्वार्टर अर्थात मुख्यालय भुवनेश्वर में स्थित हैं और इसके वर्तमान में अध्यक्ष सिद्धार्थ पात्रा हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है I T D C, Indian Tourism Development Corporation, Bharat पर्यटन विकास निगम। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासठ ईस्वी में हुआ। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित हैं। इसके वर्तमान में अध्यक्ष सावित्र सावित्र पात्रा हैं। और ये देखिए ये पर्यटन मंत्रालय के अधीन आते हैं, इसीलिए वर्तमान में पर्यटन मंत्री कौन है? तो वर्तमान में पर्यटन मंत्री श्री जी किशन रेड्डी हैं। और ये देखिए श्री जी किशन रेड्डी हैं जो वर्तमान में पर्यटन मंत्री हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है बीसीसीआई। तो देखिए इसका मीनिंग होता है board of control for cricket in India, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड। देखिए आप लोग बीसीसीआई के फुल फॉर्म को आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि इसके फुल फॉर्म को पिछले ही दिनों कुछ एग्जाम में पूछे गए हैं। तो इसका फुल फॉर्म होता है board of control for cricket in India. इसकी स्थापना 1928 ईस्वी में हुआ है। इसके हेडक्वार्टर मुंबई में स्थित है। इसकी वर्तमान में अध्यक्ष सौरभ गांगुली हैं। और ये देखिए सौरभ गांगुली हैं जो वर्तमान में बीसीसीआई के अध्यक्ष हैं। अच्छा, वर्तमान में बीसीसीआई के उपाध्यक्ष कौन हैं? तो देखिए वर्तमान में बीसीसीआई के उपाध्यक्ष हैं राजीव शुक्ला। और ये देखिए राजीव शुक्ला हैं जो वर्तमान में बीसीसीआई के उपाध्यक्ष हैं। अब बताइए वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव कौन हैं? तो देखिए वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव हैं जय शाह। और ये देखिए जय शाह हैं जो वर्तमान में बीसीसीआई के सचिव हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है एनसीए, नेशनल क्रिकेट एकेडमी, राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी। अच्छा बताइए राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी की स्थापना कब हुआ? तो देखिए राष्ट्रीय क्रिकेट एकेडमी की स्थापना 2000 ईस्वी में हुआ है। इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे राज सिंह डूंगरपुर। ये देखिए राज सिंह डूंगरपुर हैं जिन्होंने नेशनल क्रिकेट एकेडमी के स्थापना किए थे। नेशनल क्रिकेट एकेडमी के मुख्यालय बेंगलुरु कर्नाटक में स्थित हैं और वर्तमान में इसके निर्देशक हैं वी वी एस लक्ष्मण। और ये देखिए वी वी एस लक्ष्मण हैं जो वर्तमान में नेशनल क्रिकेट एकेडमी के निर्देशक हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है N C P C R, national commission for protection of child right. इसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग। इसकी स्थापना 2007 ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में N C P C R के अध्यक्ष हैं प्रियंक कानूनगो। और ये देखिए प्रियंक कानूनगो हैं जो वर्तमान में राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग के अध्यक्ष हैं। और ये आते हैं किस मंत्रालय के अधीन? तो ये आते हैं महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अधीन। अतः वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं स्मृति ईरानी। और ये देखिए स्मृति ईरानी हैं जो वर्तमान में महिला एवं बाल विकास मंत्री हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये देखिए अगला संगठन है I W F, Indian weight lifting federation, भारतीय भारोत्तोलन महासंघ। इसकी स्थापना 1935 ईस्वी में हुआ है। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं सहदेव राय। और ये देखिए सहदेव राय हैं जो वर्तमान में इंडियन वेट लिफ्टिंग फेडरेशन के चेयरपर्सन हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है I S A, जिसका मीनिंग होता है इंडियन स्टील एसोसिएशन, भारतीय इस्पात संघ। इसकी स्थापना 2014 ईस्वी में हुआ है। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं दिलीप उमेन। और ये देखिए दिलीप उमेन हैं जो वर्तमान में भारतीय इस्पात संघ के अध्यक्ष हैं। अच्छा, वर्तमान में भारतीय इस्पात संघ के महासचिव आलोक सहाय हैं। और ये देखिए आलोक सहाय हैं जो वर्तमान में भारतीय इस्पात संघ के महासचिव हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन आई ई जी, जिसे इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ कहा जाता है। ठीक है, आई ई सी का फुल फॉर्म होता है इंस्टीट्यूट ऑफ इकोनॉमिक ग्रोथ, इसका हिंदी में मीनिंग होता है आर्थिक विकास संस्थान। इसकी स्थापना हुआ है उन्नीस सौ बावन ईस्वी में और इसके संस्थापक कौन है? वी के आर वी राव। और ये देखिए वी के आर वी राव हैं जिन्होंने आई ई जी अर्थात आर्थिक विकास संस्थान के स्थापना किए थे और इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष एन के सिंह हैं। और ये देखिए एन के सिंह हैं जो वर्तमान में आर्थिक विकास संस्थान के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन I S A. I S A का फुल फॉर्म होता है इंटरनेशनल सोलर अलायंस और इसका हिंदी में मीनिंग होता है अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन। इसकी स्थापना हाल ही में किया गया है 2015 ईस्वी में। इसके मुख्यालय हैं गुरुग्राम हरियाणा में स्थित हैं और इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस के अध्यक्ष भारत हैं, इसके सह अध्यक्ष फ्रांस हैं। ध्यान में रखिएगा इंटरनेशनल सोलर अलायंस के वर्तमान में महासचिव अजय माथुर हैं। और ये देखिए अजय माथुर हैं जो वर्तमान में अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन अर्थात इंटरनेशनल सोलर अलायंस के महासचिव हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन नीति आयोग। इस नीति आयोग में नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है नीति का फुल फॉर्म, क्योंकि इसका फुल फॉर्म अधिकतर एग्जामों में पूछे जाते हैं, अतः आप लोग इसको ध्यान में रखिएगा। नीति का फुल फॉर्म होता है national institution for transforming India. Hindi में इसका मीनिंग होता है राष्ट्रीय भारत परिवर्तन संस्थान। इस नीति आयोग की स्थापना 2015 ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित हैं और इसके वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो वो वर्तमान में अध्यक्ष जो प्रधानमंत्री हैं वही होते हैं। नीति आयोग के अध्यक्ष भारत के प्रधानमंत्री होते हैं और वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। अतः नीति आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष श्री नरेंद्र मोदी हैं। नीति आयोग के उपाध्यक्ष वर्तमान में राजीव कुमार हैं और ये देखिए राजीव कुमार हैं जो वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष हैं। वर्तमान में नीति आयोग के महासचिव कौन है अर्थात सीईओ कौन है? तो वो हैं अमिताभ कांत। और ये देखिए अमिताभ कांत हैं जो वर्तमान में नीति आयोग के सीईओ हैं अर्थात महासचिव हैं और वर्तमान में नीति आयोग के उपाध्यक्ष राजीव कुमार हैं और ये हैं राजीव कुमार। एक ध्यान देने योग्य बात है कि नीति आयोग को पहले योजना आयोग के नाम से जाना जाता था। इसी उसी योजना आयोग को जो है 2015 ईस्वी में रिनेम्ड करके नीति आयोग नाम कर दिया गया है। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन एनडीडीबी। एनडीडीबी का फुल फॉर्म होता है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड। इसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय डेयरी विकास बोर्ड। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ है और इसके संस्थापक हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन। और ये हैं डॉक्टर वर्गीज कुरियन जिन्होंने नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के स्थापना किए थे उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। और इसका हेडक्वार्टर है आनंद। आनंद कहाँ है? ये गुजरात में स्थित है। अब वर्तमान में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के अध्यक्ष हैं अर्थात चेयरपर्सन हैं श्री मिनेश शाह। और ये हैं श्री मिनेश शाह जो वर्तमान में नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन U I D A I. U I D A I का फुल फॉर्म होता है unique identification authority of India. यही संगठन है जो भारतीय नागरिक को आधार कार्ड प्रोवाइड किए हैं और इसका हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय विशिष्ट पहचान प्राधिकरण। इसकी स्थापना 2009 ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में U I D A I के अध्यक्ष हैं जे सत्यनारायण और ये हैं जे सत्यनारायण जो वर्तमान में U I D A I के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में U I D A I के सी ई ओ हैं सौरभ गर्ग और ये हैं सौरभ गर्ग जो वर्तमान में U I D A I के सी ई ओ हैं, चीफ एग्जीक्यूटिव अफसर हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये रहा अगला संगठन बीजेपी, जिसकी वर्तमान में सेंटर में सरकार है, अर्थात नरेंद्र मोदी जी की सरकार है। ये नरेंद्र मोदी जी हैं, ये बीजेपी पार्टी से बिलोंग करते हैं। इसी ये काफ़ी महत्वपूर्ण पार्टी है, अतः इस पार्टी के विषय में कुछ जान लेते हैं। देखिए, सबसे पहले बीजेपी का फुल फॉर्म होता है भारतीय जनता पार्टी। भारतीय जनता पार्टी हिंदी में भी कहा जाता है। इसकी स्थापना 1980 ईस्वी में हुआ था और इसके संस्थापक कौन थे? तो इसके संस्थापक थे अटल बिहारी वाजपेयी और लाल कृष्ण आडवाणी। इन्हीं दोनों लोगों ने मिलकर के भारतीय जनता पार्टी के स्थापना किए थे। बीजेपी के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित हैं। बीजेपी के वर्तमान में अध्यक्ष जेपी नड्डा हैं और ये देखिए जेपी नड्डा हैं जो वर्तमान में बीजेपी के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में जी बीजेपी के महासचिव बी एल संतोष हैं और ये देखिए बी एल संतोष हैं, ठीक है, ये बी एल संतोष हैं जो वर्तमान में बीजेपी के महासचिव हैं। काफ़ी महत्वपूर्ण है ये दोनों लोगों, इन दोनों लोगों को आप लोग ध्यान में रखिएगा कि वर्तमान में बीजेपी के अध्यक्ष हैं जेपी नड्डा और वर्तमान में बीजेपी के महासचिव हैं बी एल संतोष। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है बी एल संतोष, इन्हें जरूर ध्यान में रखिएगा। देखिए अब बताइए बीजेपी के लोकसभा में सत्ता पक्ष के नेता कौन हैं? तो वो तो श्री नरेंद्र मोदी जी हैं जो वर्तमान में हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, ये लोकसभा के नेता हैं, सत्ता पक्ष के नेता हैं। अच्छा, राज्यसभा के सत्ता पक्ष के नेता कौन है बीजेपी का? तो वो है पीयूष गोयल, इन्हें आप लोग जानते ही होंगे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एनआईए, जिसका फुल फॉर्म होता है नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, जिसे हिंदी में राष्ट्रीय जांच एजेंसी कहा जाता है। इसकी स्थापना 2008 ईस्वी में हुआ है। इसके संस्थापक राधा विनोद राजू थे। ये देखिए राधा विनोद विनोद राजू हैं जिन्होंने एनआईए के स्थापना किए थे। एनआईए अर्थात राष्ट्रीय जांच एजेंसी के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित हैं। वर्तमान में राष्ट्रीय जांच एजेंसी के अध्यक्ष योगेश चंद्र मोदी हैं और ये हैं योगेश चंद्र मोदी जो वर्तमान में राष्ट्रीय जांच एजेंसी के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन सेल। सेल का फुल फॉर्म होता है steel authority of India limited, जिसे हिंदी में भारतीय इस्पात प्राधिकरण लिमिटेड कहा जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में सेल के अध्यक्ष सोमा मंडल हैं, जो पहली महिला अध्यक्ष हैं सेल के। और इसके सीईओ कौन है? तो ये भी सोमा मंडल हैं, जो पहली सीईओ हैं। सेल के पहली अध्यक्ष सोमा मंडल पहली महिला अध्यक्ष हैं। सेल के पहले सीईओ महिला वो सोमा मंडल हैं, जो पहली महिला हैं। और ये देखिए सोमा मंडल हैं, जो वर्तमान में सेल के अध्यक्ष साथ ही साथ सीईओ भी हैं। तो ये पहली महिला है जो सेल के अध्यक्ष बनी है, तो इसे आप लोग जरूर ध्यान में रखिएगा। यह है सोमा मंडल। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये रहा अगला संगठन GAIL, G A I L. GAIL का फुल फॉर्म होता है gas authority of India limited, जिसे हिंदी में भारतीय गैस प्राधिकरण लिमिटेड कहा जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी ईस्वी में हुआ है। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में गैल के अध्यक्ष मनोज जैन हैं और ये मनोज जैन हैं जो वर्तमान में गैल के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में गैल के सीईओ हैं मनोज जैन और यही है मनोज जैन। अब आगे चलिए, अगला संगठन है एसएससी, इसका फुल फॉर्म होता है स्टाफ सिलेक्शन कमीशन, हिंदी में कर्मचारी चयन आयोग कहा जाता है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में इसके अध्यक्ष ब्रजराज शर्मा हैं और ये हैं ब्रजराज शर्मा जो वर्तमान में एसएससी के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन ए आई सी एफ। ए आई सी एफ के फुल फॉर्म होता है ऑल इंडिया चेस फेडरेशन, अखिल भारतीय शतरंज संघ। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष संजय कपूर हैं और ये हैं संजय कपूर जो वर्तमान में अखिल भारतीय शतरंज संघ के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये अगला संगठन है सी सी आई, जिसका फुल फॉर्म होता है कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया, भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग। इस आयोग की स्थापना दो हज़ार तीन ईस्वी में हुआ है। इस आयोग के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। इस आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष अशोक कुमार गुप्ता हैं और ये अशोक कुमार गुप्ता हैं जो वर्तमान में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के अध्यक्ष हैं। वर्तमान वर्तमान में इस आयोग के सचिव पी के सिंह हैं। ये हैं पी के सिंह जो वर्तमान में भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग के सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एन एस डी। इस एन एस डी का फुल फॉर्म होता है national school of drama, national school of drama. इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनसठ ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष परेश रावल हैं। ये देखिए एक्टर हैं जो वर्तमान में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष हैं, ये परेश रावल। वर्तमान में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के निर्देशक सुरेश शर्मा हैं और ये हैं सुरेश शर्मा जो वर्तमान में नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के निर्देशक हैं। तो इसे ध्यान में रखिएगा, नेशनल स्कूल ऑफ ड्रामा के अध्यक्ष वर्तमान में परेश रावल हैं और इसके निर्देशक सुरेश शर्मा हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये रहा अगला संगठन सी आई आई। इस सी आई आई का फुल फॉर्म होता है कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, भारतीय उद्योग परिसंघ। इसकी स्थापना अठारह सौ पंचानवे में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष टी वी नरेंद्रन हैं और ये टी वी नरेंद्रन हैं जो वर्तमान में भारतीय उद्योग परिसंघ के अध्यक्ष हैं। और इसके वर्तमान में डायरेक्टर जनरल कौन है, अर्थात महासचिव कौन है, तो वो है चंद्रजीत बनर्जी। और ये हैं चंद्रजीत बनर्जी जो वर्तमान में भारतीय उद्योग परिसंघ के महासचिव हैं, अर्थात डायरेक्टर जनरल हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन ए ए आई। इसका फुल फॉर्म होता है एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पंचानवे में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं संजीव कुमार। और ये हैं संजीव कुमार जो वर्तमान में भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण के चेयरपर्सन अर्थात अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन एन आर ए आई। इस एन आर ए आई का फुल फॉर्म होता है national rifle association of India. इसका हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय राष्ट्रीय राइफल संघ। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ है। इसके संस्थापक जी वी मावलंकर हैं और ये हैं जी वी मावलंकर जिन्होंने national rifle association of India के स्थापना किए थे और इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में national rifle association of India के अध्यक्ष रणिंदर सिंह हैं और ये हैं रणिंदर सिंह जो वर्तमान में अध्यक्ष हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है पी टी आई। इस पी टी आई का फुल फॉर्म होता है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया। इस प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया की स्थापना उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष अवीक सरकार हैं और ये देखिए अवीक सरकार हैं जो वर्तमान में प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं, चेयरपर्सन हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है आई सी एम आर। इस आई सी एम आर का फुल फॉर्म होता है Indian council of medical research. इसका हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद। ये संस्थान काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस संस्थान से रिलेटेड जितने भी तथ्य हैं, जितने भी फैक्ट हैं, उसे आप लोग जरूर से जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि जब से कोविड नाइन्टीन नाइन्टीन का वैक्सीन आया है, इसकी अनुमति से संबंधित उसके ड्रग से रिलेटेड जो भी जानकारी है, क्योंकि उसका अनुमति यही संगठन देती है। अतः यह संगठन इस कोविड नाइन्टीन के दौर में काफ़ी महत्वपूर्ण हो गया है। अतः इस संगठन से रिलेटेड कॉम्पिटेटिव एग्जाम में भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, क्योंकि इस संगठन का अधिक कार्यभार बढ़ा है इस कोविड नाइन्टीन के दौर में।
तो चलिए इस संगठन से संबंधित कुछ इंपॉर्टेंट तथ्य हैं उसे हम जान लेते हैं। सबसे पहले इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनचास ईस्वी में हुआ है। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। वर्तमान में इसके महासचिव हैं बलराम भार्गव। और ये देखिए बलराम भार्गव हैं जो वर्तमान में आईसीएमआर के महासचिव हैं। इस आईसीएमआर के फुल फॉर्म को ध्यान रखिएगा। इसका फुल फॉर्म होता है Indian council of medical research. और ये जो है किस मंत्रालय के तहत आते हैं? तो ये जो है स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय के तहत आते हैं। अतः स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्री कौन है वर्तमान में? तो वह हैं श्री मनसुख मंडविया। और ये देखिए श्री मनसुख मंडविया हैं जो वर्तमान में स्वास्थ्य मंत्री हैं। अब चलिए अगले संगठन की ओर चलते हैं। और ये देखिए अगला संगठन है एन सी ई आर टी। देखिए इस एन सी ई आर टी का फुल फॉर्म होता है national council of educational research and training. इसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ है। इसके हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में स्थित है। और यह संगठन जो है शिक्षा मंत्रालय के तहत आता है, अतः इस संगठन का अध्यक्ष शिक्षा मंत्री होते हैं। तो वर्तमान में शिक्षा मंत्री कौन है? वो है धर्मेंद्र प्रधान। अतः एन सी ई आर टी के वर्तमान में अध्यक्ष श्री धर्मेंद्र प्रधान हैं। और इसी एन सी ई आर टी के वर्तमान में निर्देशक अर्थात डायरेक्टर डॉक्टर श्रीधर श्रीवास्तव हैं। और ये देखिए डॉक्टर श्रीधर श्रीवास्तव हैं जो एन सी ई आर टी के वर्तमान में निर्देशक हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन C B S E, central board of secondary education. Hindi में मीनिंग होता है केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड। और इसकी स्थापना उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में हुआ है। इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। इसके वर्तमान में अध्यक्ष मनोज आहूजा हैं। और ये देखिए मनोज आहूजा हैं जो वर्तमान में सी बी एस ई के अध्यक्ष हैं। और यह संगठन भी शिक्षा मंत्रालय के अधीन ही आते हैं, अतः वर्तमान में शिक्षा मंत्री श्री धर्मेंद्र प्रधान हैं। और यह है धर्मेंद्र प्रधान जो वर्तमान में हमारे देश के शिक्षा मंत्री हैं। और इस संगठन, यह संगठन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है क्योंकि जब से कोविड नाइन्टीन आया है तब से सी बी एस ई बोर्ड के जितने भी स्टूडेंट हैं, चाहे टेंथ के हो या ट्वेल्व के हो, उनको जो है डायरेक्ट विदाउट एग्जामिनेशन उसको प्रमोट किया गया है। अतः इस दृष्टि को देखते हुए यह संगठन भी काफ़ी महत्वपूर्ण है। इस संगठन से रिलेटेड भी जितने भी तथ्य हैं उसे आप लोग जरूर से जरूर ध्यान में रखिएगा, क्योंकि आप लोग अगर कोई एग्जाम देने वाले होंगे तो उस एग्जाम में इस संगठन से रिलेटेड कोई ना कोई तथ्य एक नंबर के रूप में आपसे पूछे जाएंगे। तो उस एक नंबर को बचाने के लिए आप लोग इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, क्योंकि इस वीडियो में हमने जितने भी संगठन लिए हैं वो काफ़ी महत्वपूर्ण हैं और सारे संगठन किसी न किसी एग्जाम में प्रीवियस ईयर में पूछे गए हैं। अतः उसी संगठन को हम लोग इस वीडियो में शामिल किए हैं जो आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण हो। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये रहा अगला संगठन O N G C. O N G C का फुल फॉर्म होता है oil and natural gas corporation. इसका हिंदी में मीनिंग होता है तेल एवं प्राकृतिक गैस निगम। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छप्पन ईस्वी में हुआ है। इसका मुख्यालय बसंत कुंज न्यू दिल्ली में है। बसंत कुंज न्यू दिल्ली में है। वर्तमान में ओ एन जी सी के सी ई ओ हैं सुभाष कुमार। और ये देखिए सुभाष कुमार हैं जो वर्तमान में इसके सी ई ओ हैं, अर्थात चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है FICCI, F I C C I. इसका फुल फॉर्म होता है federation of Indian chamber of commerce and industry. इसका हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में हुआ है। इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष संजीव मेहता हैं। और ये देखिए संजीव मेहता हैं जो वर्तमान में फिक्की के अध्यक्ष हैं और वर्तमान में फिक्की के महासचिव दिलीप चिनॉय हैं। और एक इम्पोर्टेंट नोट है, देखिए इस फिक्की की स्थापना यह भारत का सबसे बड़ा पुराना और शीर्ष व्यापार संगठन है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में महात्मा गांधी की सलाह पर घनश्याम दास बिरला एवं पुरुषोत्तम ठक्कर के द्वारा किया गया था। तो इस चीज़ को भी आप लोग ध्यान में रखिएगा क्योंकि ये काफ़ी महत्वपूर्ण नोट्स था, इसलिए हम इस नोट्स को भी इसी वीडियो में शामिल कर लिए हैं कि फिक्की की स्थापना किसने किया और किनके सलाह पे किए थे। तो आप लोग ध्यान रखिएगा, फिक्की फिक्की की स्थापना घनश्याम दास बिरला और पुरुषोत्तम ठक्कर ने किए थे और किनके सलाह पे, तो वो महात्मा गांधी की सलाह पे उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में फिक्की की स्थापना किए थे। और वर्तमान में फिक्की के महासचिव कौन है? दिलीप चिनॉय और अध्यक्ष हैं संजीव मेहता। और फिक्की के मुख्य स्थापना हुए थे कब? उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में। फिक्की के मुख्यालय न्यू दिल्ली में है। और फिक्की का हिंदी में मीनिंग होता है भारतीय वाणिज्य एवं उद्योग महासंघ। अब चलिए आगे बढ़ते हैं। और ये रहा अगला संगठन N C B. N C B का फुल फॉर्म होता है नारकोटिक कंट्रोल ब्यूरो, स्वापक नियंत्रक ब्यूरो। इसकी स्थापना उन्नीस सौ छियासी ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष सत्यनारायण प्रधान है। और ये देखिए सत्यनारायण प्रधान है जो वर्तमान में एनसीबी के अध्यक्ष हैं। एनसीबी का मुख्य उद्देश्य अखिल भारतीय स्तर पर मादक पदार्थों की तस्करी को रोक और ख़त्म करना है, रोक लगाना और ख़त्म करना इसका मुख्य उद्देश्य होता है एनसीबी का। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन C S I R, council of scientific and industrial research, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बयालीस ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके अध्यक्ष प्रधानमंत्री होते हैं भारत के, और वर्तमान में भारत के प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी हैं। अतः वर्तमान में वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद के अध्यक्ष श्री नरेंद्र मोदी हैं।
इसके वर्तमान में महासचिव कौन है? तो वह है शेखर मंडे। और यह है शेखर मंडे जो वर्तमान में सी एस I R के महासचिव हैं। देखिए इसकी स्थापना किन्होंने किए थे? देखिए इसकी स्थापना ए आर मुदलियर और स्वरूप भटनागर ने किए थे। ठीक है, वैज्ञानिक एवं औद्योगिक अनुसंधान परिषद की स्थापना ए आर मुदलियर और स्वरूप भटनागर ने किए थे। और इसके वर्तमान में महासचिव शेखर मंडे हैं और यह है शेखर मंडे। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन बी एस ई, जिसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज कहा जाता है। इसकी स्थापना अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय मुंबई में स्थित है और वर्तमान में बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के सीईओ हैं श्री आशीष कुमार चौहान। और ये है श्री आशीष कुमार चौहान जो वर्तमान में सीईओ हैं बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज के। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन एन एस ई, जिसे नेशनल स्टॉक एक्सचेंज कहा जाता है। नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बिरानवे में हुआ है। इसके मुख्यालय मुंबई में स्थित हैं और इसके वर्तमान में सीईओ हैं विक्रम लिमाय। और ये हैं विक्रम लिमाय जो वर्तमान में नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के सीईओ हैं। अब चलिए अगले संगठन की ओर चलते हैं। और ये रहा अगला संगठन सीवीसी। तो सीवीसी का फुल फॉर्म होता है central vigilance commission. Central vigilance commission का हिंदी में मीनिंग होता है केंद्रीय सतर्कता आयोग। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसका भी अध्यक्ष प्रधानमंत्री ही होते हैं। तो वर्तमान में प्रधानमंत्री हमारे नरेंद्र मोदी हैं, अतः केंद्रीय सतर्कता आयोग के वर्तमान में अध्यक्ष नरेंद्र मोदी जी हैं। वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त आयुक्त कौन है? तो वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त श्री सुरेश एन पटेल हैं। और ये देखिए श्री सुरेश एन पटेल हैं जो वर्तमान में केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं और ये हमारे मोदी जी हैं जो वर्तमान में हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं और केंद्रीय सतर्कता आयोग के अध्यक्ष भी हैं। और इन्हें जरूर ध्यान रखिएगा, केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं श्री सुरेश एन पटेल। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है एनजीटी। इस एनजीटी का फुल फॉर्म होता है नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, राष्ट्रीय हरित अधिग्रहण। इसकी स्थापना 2010 ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित हैं। इसके वर्तमान में अध्यक्ष जस्टिस आदर्श कुमार गोयल हैं। ठीक है, एनजीटी के वर्तमान में अध्यक्ष जस्टिस आदर्श कुमार गोयल हैं। और ये देखिए आदर्श कुमार गोयल हैं जो वर्तमान में एनजीटी के अध्यक्ष हैं। अच्छा, एनजीटी के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो एनजीटी के प्रथम अध्यक्ष जस्टिस लोकेश्वर सिंह थे। और ये देखिए जस्टिस लोकेश्वर सिंह हैं जो प्रथम अध्यक्ष थे एनजीटी के और वर्तमान में अध्यक्ष हैं एनजीटी के जस्टिस आदर्श कुमार गोयल और एनजीटी के प्रथम अध्यक्ष थे जस्टिस लोकेश्वर सिंह और ये हैं जस्टिस लोकेश्वर सिंह और ये हैं जस्टिस आदर्श कुमार गोयल। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये रहा अगला संगठन एफसीआई। एफसीआई का फुल फॉर्म होता है फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया, भारतीय खाद्य निगम। इसकी स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में हुआ है। इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं श्री अतीश चंद्र। और ये देखिए श्री अतीश चंद्र हैं जो वर्तमान में फूड कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं, चेयरपर्सन हैं, चेयरमैन हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है जीएसआई, जिसका फुल फॉर्म होता है जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया, भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण। इसकी स्थापना अठारह सौ इक्यावन ईस्वी में हुआ है। इसका मुख्यालय कोलकाता में स्थित है और इसके वर्तमान में महासचिव श्री राजेंद्र सिंह खरगल है। और ये देखिए श्री राजेंद्र सिंह गरखल हैं जो वर्तमान में जियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के महासचिव हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है एनडीएमए। इस एनडीएमए का फुल फॉर्म होता है नेशनल डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी, राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन प्राधिकरण। इसकी स्थापना दो हज़ार पाँच ईस्वी में हुआ है और इसके मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है और इसके के अध्यक्ष भी प्रधानमंत्री ही होते हैं। अतः ये देखिए श्री नरेंद्र मोदी जी हैं जो वर्तमान में हमारे प्रधानमंत्री हैं और राष्ट्रीय आपदा प्रबंधन आपदा प्राधिकरण का अध्यक्ष भी हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और अगला संगठन है एनडीआरएफ। इस एनडीआरएफ का फुल फॉर्म होता है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स। इसका हिंदी में मीनिंग होता है राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल। इसकी स्थापना दो हज़ार छह ईस्वी में हुआ है। इसका मुख्यालय दिल्ली में स्थित है और इसके वर्तमान में महासचिव अतुल करवाल हैं। और ये देखिए अतुल करवाल हैं जो वर्तमान में एनडीआरएफ के महासचिव हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर। और ये देखिए अगला संगठन है बीआईएस। इस बीआईएस का फुल फॉर्म होता है ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड, भारतीय मानक ब्यूरो। इस भारतीय मानक ब्यूरो की स्थापना उन्नीस सौ छियासी में हुआ है। भारतीय मानक ब्यूरो के मुख्यालय नई दिल्ली में स्थित है और वर्तमान में बी I S बीस के अध्यक्ष प्रमोद कुमार तिवारी हैं। और ये देखिए प्रमोद कुमार तिवारी हैं जो वर्तमान में ब्यूरो ऑफ इंडियन स्टैंडर्ड के अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं, चेयरपर्सन हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन की ओर।
और ये रहा अगला संगठन एस सी आई, जिसे शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया कहा जाता है, भारतीय नौवहन निगम। इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ है और इसका मुख्यालय न्यू दिल्ली मुंबई में स्थित है और इसके अध्यक्ष हैं एच के जोशी। ठीक है, शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? तो वो हैं एच के जोशी। तो इसको भी आप लोग ध्यान में रखिएगा, शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया अर्थात भारतीय नौवहन निगम, इसकी स्थापना उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में हुआ है और इसका मुख्यालय मुंबई में है और इसके वर्तमान में अध्यक्ष मिसेस हैं ये एच के जोशी हैं। और ये हैं एच के जोशी जो वर्तमान में शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के अध्यक्ष हैं। अब चलिए आगे बढ़ते हैं अगले संगठन को। और ये रहा अगला संगठन हॉकी इंडिया। हॉकी इंडिया की स्थापना हुआ है दो हज़ार नौ ईस्वी में और हॉकी इंडिया के मुख्यालय न्यू दिल्ली में स्थित है। हॉकी इंडिया के वर्तमान में अध्यक्ष नरेंद्र ध्रुव बत्रा हैं। और ये देखिए नरेंद्र ध्रुव बत्रा हैं जो वर्तमान में हॉकी इंडिया के अध्यक्ष हैं। वर्तमान में हॉकी इंडिया के सीईओ कौन है? तो वर्तमान में हॉकी इंडिया के सीईओ हैं एलेना नॉर्मन। और ये देखिए एलेना नॉर्मन है जो वर्तमान में हॉकी इंडिया के सीईओ हैं। तो ये था आज की इस वीडियो का अंतिम संगठन। इस संगठन में इस संगठन इस वीडियो में हमने टोटल अठहत्तर संगठन लिए हैं और ये जितने भी संगठन हैं सभी के सभी काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। इन सारे संगठन से प्रीवियस वर्षों में क्वेश्चन पूछे गए हैं, इसलिए इन सारे संगठन को हमने इस वीडियो में शामिल किए हैं। तो इस वीडियो को आप लोग पूरा देख लिए होंगे, तो एक बार दो बार करके रिवाइज करके देखते रहिएगा ताकि ये सारे संगठन आप लोगों को कंठस्थ हो सके और आप लोग एग्जाम में जाके इन सारे संगठन से पूछने वाले क्वेश्चंस का सही जवाब सही सही जवाब दे पाए और आप लोग एक नंबर गेन कर पाए। अगर आप लोग इस वीडियो को दो चार बार देख लेते हैं तो एक नंबर कन्फर्म है कि किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में आप लोगों को एक नंबर निश्चित तौर पर ही मिल जाएंगे। तो ये था आज की इस वीडियो का अंतिम संगठन। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट करके बताएं। अच्छा लगा तो एक लाइक कर दे, एक कमेंट कर दे, इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी शेयर कर दे। यदि अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को भी प्रेस कर ले ताकि हमारे आने वाले अगले वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके और आप लोग उन सारे वीडियो को देख पाए। तो अंत में thank you for watching, please subscribe my YouTube channel. Thank you.